दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले यूपी tgt pgt exam 2023 के बारे में, जो कि आपका पहले जो फॉर्म भरवाया गया था, काफ़ी समय हो चुका है। और इसकी परीक्षा की बात की जाए तो बहुत ही जल्द आपकी ये परीक्षा होगी और आपका क्वेश्चन ये भी होगा कि इसको नया शिक्षा सेवा चयन आयोग करवाएगा। तो देखिएगा, इसको आपका ये मान के चलेगा कि आपकी तीन से चार महीने के अंदर ही आपकी परीक्षा जो है कंप्लीट करवा ली जाएगी। और अगर आप बीएड कैंडिडेट है तो आप बिल्कुल जी जान लगा दीजिएगा, क्योंकि आपका पता है कि आपका एनसीटी ने और आपका सुप्रीम कोर्ट ने कितना ज़्यादा आहत किया है बीएड कैंडिडेट को। और रही बात आपकी यहाँ पे एलटी ग्रेड और आपकी जीआईसी की दस हज़ार पद है अभी आपका इसमें, और ये बहुत ही जल्द आपकी इसमें वैकेंसी आने वाली है, क्योंकि आपको मालूम है कि 2018 में वैकेंसी आई थी। तो जी जान लगा दीजिएगा, आपने सब्जेक्ट के अनुसार पूरा सिलेबस निकाल लिया, पूरा तैयारी में लग जाइएगा, क्योंकि ये सोचने का समय आपका इसमें नहीं है। और इसके अलावा देखिएगा, उत्तर प्रदेश के अंदर आपके छब्बीस हज़ार जो पद है अभी आपके खाली है, और ये जो छब्बीस हज़ार पद आपके भरे जाएंगे ये नई भर्ती से भरे जाएंगे आपके, क्योंकि जैसे ही आपकी ये कंप्लीट होगी भर्ती उसके तुरंत बाद जो है सरकार लुभाने के लिए फिर एक भर्ती निकालेगी। छब्बीस हज़ार पे नहीं निकालेगी, इस पे कम पे निकालेगी, लेकिन आएगी हर हाल में भर्ती। तो तैयारी में अपनी लग जाइएगा। और इसके अलावा एक भर्ती और आपकी यहाँ पे देखिएगा DSSSB की, इसमें आपके लगभग तीस हज़ार बताए थे कि तीस हज़ार पद खाली है, उसमें आपके टीजीटी के जो अकेला पद है उसमें लगभग आपके दस हज़ार सब आपके यहाँ पे देखिएगा इसमें पद है आपके टीजीटी के अंदर। तो अपना जो है तैयारी में लग जाइएगा बिल्कुल। इसमें अभी जब विधानसभा सत्र चल रहा था उसमें बताया था कि आपका यहाँ पे प्रिंसिपल के कितने पद खाली, यहाँ पे देखिएगा छब्बीस सौ तिरसठ, और आपके यहाँ पे प्रवक्ता यानी कि पीजीटी के इसमें जो आपके रिक्त पद है तैंतालीस सौ चौरासी और टीजीटी के आपके बीस हज़ार चार सौ पैंसठ। इसके अलावा देखिएगा आपका, आप सभी जो है परिचित है एलटी ग्रेड भर्ती परीक्षा से आपका, तो दस हज़ार इसमें पद खाली है और ये हर हाल में आएंगे, तो तैयारी में लग जाएगा, बिल्कुल भी आपको नहीं सोचना है। और इसके अलावा देखिएगा, देखिए आपने देखा कि आपका जो K V S P R T है, पीआरटी पे भी आपको पता है कि इसमें रोक लग गई है, ठीक है। अगर देखिएगा मान लीजिएगा बीएड कैंडिडेट है, अगर पीआरटी के अंदर भर्ती भी हो जाते तो ऐसा हो सकता था कि किसी ना किसी स्टेट में आपकी जो है पोस्टिंग होती, तो आप इसको छोड़ दीजिएगा आप, आप इसमें। तो यहाँ पे देखिएगा एक आपका जो है बिहार जो है टेट का फॉर्म आ गया है, और वो जो फॉर्म है आपका टीजीटी और आपका पीजीटी के लिए हो रहा है, तो आप इसका फॉर्म जो है ज़रूर भरिएगा। क्यों आया बिहार के अंदर, क्योंकि 2013 और 2016 में जो है करवाया गया था। और पीजीटी की पोस्ट बिहार के अंदर कितनी है, छप्पन हज़ार है। देखिएगा कितनी है, छप्पन हज़ार पदों पे भर्ती आई है, जबकि फॉर्म कितने अप्लाई हुए आपके इकतीस हज़ार, कितने हुए इकतीस हज़ार, यानी कि आपके इसमें पद जो है बचेंगे बिल्कुल आपके, तो इसलिए यहाँ पे आपका बिहार का टेट निकाल दिया। तो आगे जो है एक ऑप्शन बन सकता है, तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिएगा, टीजीटी या आपका पीजीटी। टीजीटी के लिए आपका इसमें आपका बीएड होना चाहिए, पीजीटी के लिए आपका इसमें पीजी और आपका बीएड इसमें अनिवार्य है। ये आपका DSSSB का आपका news था, तो काफ़ी समय पहले भी आ, आ चुका है ये आपका news. दोस्तों अपनी तैयारी में लग जाएगा और जो भी बीएड कैंडिडेट है उन सभी से रिक्वेस्ट है किसी पे अब जो है ध्यान मत दीजिएगा। और देखिएगा इस एक में आपकी एक आपकी जूनियर एडिड के एक जो है अंदर एक भर्ती आई थी और उसका जो है लगभग 1500-1600 के आसपास पद थे, परीक्षा जो है करवा ली गई थी, रिजल्ट भी आ गया था, उसमें केवल आपका जो है स्कूल भरवा के फाइनल जो है एक मेरिट लगाना था और वो भी आपका कोर्ट में है। अब देखिएगा इसमें आपका अगर जैसे मान लो बीटीसी को प्राइमरी के अंदर शामिल किया गया आपका इसमें, यानी कि आपका बीएड को शामिल नहीं किया जाएगा, ऐसा ही उन्होंने बोला। लेकिन अभी इस पर मत सोचिएगा, क्योंकि अभी देखिएगा एक सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसा होगा, उनको नहीं रखा जाएगा। लेकिन अभी देखिएगा एनसीटी आपने देखा कि वो उसकी जो 2018 की जो गाइडलाइन थी वो हटा ली गई, लेकिन अभी राज्य सरकार को भी जो है इस पे हक है, कुछ ना कुछ तो अपील की जाएगी उसके।